नमस्कार, स्वागत है आपका NewsroomPost में। मैं हूं आपके साथ रोशनी सिंह। हम अक्सर ये सुनते आए हैं कि केवल शारीरिक सुंदरता ही नहीं लोगों के लिए ज़रूरी होती है, जिसकी एक उम्र होती है और उसी उम्र में आप हर किताब अपने नाम कर सकते हैं। लेकिन हाल ही में Argentina की रहने वाली 60 साल की lawyer और पत्रकार Alejandra Marisa ने इस बात को बिल्कुल झूठा साबित कर दिया है और एक ऐसा इतिहास रचा है जिसने सभी को हैरान करके रख दिया है। दरअसल 60 साल की मारिसा ने miss universe Buenos Aires 2024 का किताब अपने नाम कर इतिहास रच दिया है। उनके कई सारे फोटोज और वीडियोस भी अब सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहे हैं। Alejandra Argentina के ब्यूनस आयर्स प्रांत की राजधानी ला प्लाटा की रहने वाली हैं, जो पेशे से एक वकील और पत्रकार हैं। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इस समय वो एक अस्पताल में लीगल एडवाइजर के पद पर काबिज हैं। वहीं हर कोई इस बात से हैरान है कि उन्होंने ऐसा कर दिखाया है। Alejandra ने 60 साल की उम्र में miss universe Buenos Aires 2024 का ताज अपने नाम कर उम्र और सुंदरता के बारे में रूढ़िवादी की छोटी सोच को करारा जवाब भी दिया है। जो ऐसा बोलते हैं सुंदरता बस एक उम्र तक ही रहती है। साथ ही Alejandra ने अपनी जीत से दुनिया भर के लोगों को प्रेरित भी किया है। एसोसिएट प्रेस के एक रिपोर्ट के मुताबिक Alejandra की जीत एक ऐसा ऐतिहासिक क्षण है जिसका सदियों तक याद रखा जाएगा, क्योंकि वो पहली ऐसी महिला हैं जिन्होंने 60 की उम्र में ये खिताब जीता है। इतना ही नहीं, उनकी कई सारी फोटोज वीडियोस भी अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं, जिसमें उनकी खूबसूरत स्माइल, अंदाज और फैंस का दिल जीत रहा है। साथ ही हर कोई उनकी तारीफ भी कर रहा है। Twitter पर शेयर किए वीडियोस के मुताबिक इस जीत के साथ अब Alejandra 25 मई को होने वाले miss universe Argentina के कॉन्टेस्ट की तैयारी कर रही हैं और अगर वो इस कॉन्टेस्ट में जीत गई तो miss universe साल 2024 में दुनिया के सामने Argentina को रिप्रेजेंट भी करेंगी। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।